नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट शुरू हुआ, लेकिन यहाँ पर एक ऐसी घटना घटी है दोस्तों, जिसे बताना जो है वो वो भी ज़रूरी है।
और हम आपको पूरी यात्रा
और ये घटना है कि यहाँ से किसी ने सोने के गहने की चोरी कर ली है। आज इसी की बात करेंगे कि आखिर चोरी के बाद कैसे एयरपोर्ट से लेकर पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। दरभंगा एयरपोर्ट से आखिर यात्री के का जो गहना चोरी हुआ है, आभूषण चोरी हुआ है, उसको लेकर के काफ़ी हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि ये पहला केस है ऐसा दरभंगा एयरपोर्ट पर जहाँ पर या चेकिंग के बाद ऐसा कहा जा रहा है, ऐसा आरोप लगाया गया है कि बैग से गहने आभूषण चोरी कर लिए गए हैं और इसके लिए केस दर्ज कराया एक यात्री ने। पूर्वी चंपारण का वो यात्री है जो दरभंगा से बेंगलुरु जा रहा था अपनी फैमिली के साथ। उसका आरोप है कि उसके जो है उसकी वाइफ के गहने चोरी हो गए और उसने पुलिस में केस दर्ज कराया है।
इसको थोड़ा और बड़ा करना चाहिए था, लेकिन शुरुआत है तो आप
पूरी रिपोर्ट देखेगा क्योंकि इससे पता लगेगा कि ये पहला केस क्राइम का केस दरभंगा एयरपोर्ट पर हुआ है और
धीरे धीरे एक्सपैंड होगा जब अपनी प्रॉपर्टी एक्चुअली ये तो एयरफोर्स वाली प्रॉपर्टी है एयरफोर्स वाली है।
आगे चलते हैं, कुछ और लोगों से बात करेंगे।
इसको लेकर के बैंगलोर से लेकर दिल दरभंगा तक पुलिस महकमे में हड़कंप है और जांच बहुत तेज़ गति से चल रहा है। तो ये पूरी खबर पहले जान लीजिए क्या है। पूरी खबर ये है कि दरभंगा एयरपोर्ट से बेंगलुरु के लिए निकले दंपत्ति के बैग से लाखों के आभूषण गायब हो गए हैं, ऐसा केस दर्ज कराया गया है। और सॉफ्टवेयर इंजीनियर दुर्गेश कुमार हैं बेंगलोर एयरपोर्ट पर, उन्होंने थाने में एक आवेदन दिया है और यहाँ इसकी शिकायत दरभंगा पुलिस के पास भी की है, जिसके बाद से जो है चेकिंग चालू है और पुलिस की टीम ने बेंगलोर और दरभंगा एयरपोर्ट के सीसीटीवी कैमरे का फुटेज भी चेक किया है। और इसमें आपको सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि उस सीसीटीवी फुटेज जो है दरभंगा में जहाँ पर चेकिंग होती है वहाँ का सीसीटीवी लगा ही नहीं है और वो सीसीटीवी फुटेज अवेलेबल ही नहीं है।
तो हम लोग कन्वेयर बेल्ट तीसरे एरिया में है और यहाँ पे देखिए यात्री खड़े हैं अपने अपने सामान का इंतज़ार कर रहे हैं।
जब सीसीटीवी लगा ही नहीं है तो वो फुटेज कहाँ से मिलेगा? तो ऐसे में समस्या ये है कि आखिर पकड़ें तो किसे पकड़ें। तो फिलहाल जांच जारी है, पूछताछ की जा रही है, काउंटर्स पर जो भी कर्मी हैं उनसे पूछताछ की जा रही है।
सामान एक एक करके रखा जा रहा है और इस तरफ़ से रखा जा रहा है, घूमते हुए आ रहा है।
लेकिन इसमें जो शक की सुई वो आकर हो रही है कि हो सकता है कि कन्वेयर बेल्ट के बाद जो सामान गया हो तो इस दौरान हो सकता है कि आभूषण चोरी हुए हों, तो इसकी जांच जारी है।
एयरपोर्ट पर सिविल एनक्लेव दिखा रहे हैं। सारे यात्री आ चुके हैं इंतज़ार कर रहे हैं।
आपको ये भी बता दें कि दरभंगा एयरपोर्ट के सुरक्षा जांच काउंटर के पास सीसीटीवी कैमरा नहीं पाया गया है और बुधवार को काउंटर पर तैनात कर्मी गुरुवार को ड्यूटी पर गायब मिले।
और आप भी
उन दो कर्मियों में एक महिला और एक पुलिस एक पुरुष भी हैं। तो अब शक की सुई उन्हीं दो कर्मियों पर है क्योंकि दूसरे अगले दिन वो गायब थे।
ये एंट्री एग्जिट है, उधर से एंट्री है, इधर से एग्जिट है।
तो अब पुलिस उन्हीं दो कर्मियों को से पूछताछ करके पूरे मामले की तह तक जाने की कोशिश कर रही है।
तो ये तस्वीर हमें दिखाई दे रही है।
आपको ये भी बता दें कि इस मामले को दरभंगा के डीएम ने और एसएसपी ने बहुत ही गंभीरता से लिया है, क्योंकि ये पहला केस है दोस्तों दरभंगा एयरपोर्ट पर क्राइम का, चोरी का, इसको लेकर के इसलिए गंभीरता ज़्यादा दिखाई जा रही है।
और ये देखिए सर्कुलेटिंग एरिया से इस समय एक्सक्लूसिव Darbhanga Rocks पर आप देखिए कितनी शानदार तस्वीर बनाई गई, शानदार बनाया गया है। स्टार्ट है ये दरभंगा एयरपोर्ट का ये शानदार लुक सिविल इनक्लेव का नज़र आ रहा है।
आपको ये बता दें कि जिलाधिकारी डॉक्टर त्यागराजन एसएम और एसएसपी बाबूराम ने एयरपोर्ट के अधिकारियों के उस काउंटर के पास कैमरा लगाने के लिए कहा था, लेकिन अब तक कैमरा नहीं लगाया गया है। इस वजह से जो पुलिस के बड़े अधिकारी या प्रशासनिक अधिकारी इस मामले को बहुत गंभीरता से ले रहे हैं कि आखिर वहाँ पर कैमरा क्यों नहीं लगाया गया था जहाँ पर चेकिंग की जाती है। और आपको ये भी बता दें कि जब चेकिंग हुई थी, ऐसा कहा जा रहा है रिपोर्ट में कि जब चेकिंग हुई थी उस समय जो चेक करने वाले अधिकारियों ने कहा था कि आपके बैग में गहने हैं, आप इसको ले जा सकते हैं, ये अलाउ है। और लेकिन बैग में उस वक्त जब सब क्लियर हो गया, उसके बाद जब बेंगलोर में जब वो पहुंचा दंपति तो वहाँ वो गायब मिला, ऐसा कहा जा रहा है। अब देखना होगा कि इसमें पुलिस जांच के बाद आखिर क्या सच निकल कर सामने आता है। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं दरभंगा रॉक्स। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।